नमस्कार दोस्तों 16 मार्च का दिन है और जैसा कि 16 मार्च को एसबीआई कार्ड की आईपीओ की लिस्टिंग थी। लिस्टिंग हुई, लिस्टिंग बहुत ही बेहतरीन होती अगर मार्केट का कंडीशन अच्छा होता। क्यों? क्योंकि देखिए ये जो दो कैंडल है ना, स्टार्टिंग का मैं फाइव मिनट पाँच मिनट का टाइम फ्रेम के साथ ये कैंडल स्टिक चार्ट दिखा रहा हूँ। ये कैंडल ऐसा नहीं दिखता दोस्तों, क्योंकि मार्केट में इतना गिरावट था, निफ्टी 700 पॉइंट उस समय डाउन था जब ये आईपीओ लिस्ट हो रहा था। आ, मैंने खुद भी इस पे अप्लाई किया था, हमारा अलॉटमेंट भी आया। अलॉटमेंट में यही रणनीति थी कि अगर कॉस्ट टू कॉस्ट भी आता है तो इससे थोड़ा सा पोजीशन हल्का कर लूँगा। क्यों? क्योंकि देखिए मार्केट इतना पैनिक है, काफ़ी दिग्गज stocks Reliance industry, HDFC bank, HUL और टीसीएस, विप्रो, इन्फोसिस, कौन नहीं गिरा, सब में छः परसेंट, सात परसेंट, आठ परसेंट की गिरावट थी। तो ये तो अभी लिस्ट हो रहा है ये आईपीओ, और ये लिस्टिंग पे भी इतना नहीं गिरा जितना दिग्गज स्टॉक्स, महारथी स्टॉक्स निफ्टी फिफ्टी के दिग्गज गिर रहे थे उस समय इसकी लिस्टिंग हुई। और लिस्टिंग मुझे कहीं से भी ख़राब नहीं लगा। देखिए 670 पे ये ओपन हुआ, 670 या 78 पे, और इसने 755 का प्राइस आपको दे दिया दोस्तों। देखिए यहाँ पे एक चीज़ समझने की बात है, सात सौ चौवन रुपये इकहत्तर पैसे का हाई बना था इस स्टॉक पे, इस पर्टिकुलर आईपीओ पे, और इसका इशू प्राइस भी सात सौ पचपन रुपये के आ, आ, पास में था। सात सौ पचपन रुपये पे जैसे ही आया लोगों ने अपना माल बेचा है। क्यों? क्योंकि मार्केट इतना बुरा है कि आप सोच नहीं सकते हैं कि कहाँ तक जाएगा निफ्टी। मैंने जब संडे को वीडियो बनाया था तो मैंने कहा था निफ्टी फिर से 8555 के पास एक बार फिर से आना चाहिए। मार्केट को बचाया गया था उस दिन जिस दिन लोअर सर्किट लगा था, और मार्केट बचे नहीं बच सकता है क्योंकि एक आदमी मार्केट को नहीं चला सकता है, चाहे वो एलआईसी हो, चाहे वो बड़े-बड़े म्यूचुअल फंड्स हो। जब तक सारे के सारे इन्वेस्टर, चाहे एफ I I's हो और डी I I's हो, रिटेल इन्वेस्टर्स हो, सब कोई मिलके बाज़ार पे ख़रीदारी ना करे तो इसी वजह से ये गैप फिर से भर सकता है, नीचे निफ्टी फिर से आ सकती है और लगभग 9100 समथिंग का लो तो आज बन ही गया। आगे देखिए क्या होता है। आज भी एस जी निफ्टी 280 पॉइंट नीचे था जब मैं ये वीडियो कंपोज कर रहा था। इससे थोड़ी देर पहले ही दो सौ अस्सी पॉइंट तो थी एस जी निफ्टी पे गिरावट, बट 200 पॉइंट की रिकवरी हो चुकी थी। वीडियो मैं जैसे ही बना रहा हूँ इसके बाद फिर देखता हूँ कितना पॉइंट्स नीचे रहता है एस जी निफ्टी, उसी हिसाब से हमारा निफ्टी भी कल सुबह ओपन होगा और मार्केट ओपन होने के बाद आगे पता चलेगा। तो इसमें अभी क्या किया जाए, तो जिस हिसाब से लिस्टिंग होनी चाहिए थी उस हिसाब से लिस्टिंग हुई नहीं। क्यों? क्योंकि मार्केट के कंडीशन की वजह से। फिर भी इसने अपना इशू प्राइसिंग दिया, वहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आई, फिर से ये अब ऊपर जाने की कोशिश किया, लेकिन मार्केट सुबह से लेके पूरे दिन भर गिरावट के तरफ ही रहा और लास्ट में तीन बजे के आसपास में दो ढाई से तीन बजे में मार्केट अच्छा खासा करेक्ट हुआ।
आरबीआई की कॉन्फ्रेंस भी थी तो उस कॉन्फ्रेंस का इंतज़ार किया जा रहा था और उसमें कुछ बातें, कुछ राहत दी जाएंगी, कुछ सेक्टर्स को कुछ बातें होंगी। इसके लिए मार्केट में थोड़ा सा अप साइड देखने को मिला था, बट उसके बाद फिर से मार्केट में करेक्शन आया और अभी ये 670 या 75 पे इसने क्लोजिंग की है, 78 पे। तो अभी क्या किया जाए? देखिए, अगर कल मार्केट में ये थोड़ा सा तेज होता, अगर मार्केट बहुत ज़्यादा करेक्ट नहीं होता तो डेफिनेटली इस पर्टिकुलर स्टॉक पे ज़रूर बाइंग दिखेगी। तो 700, 720, 730 पे अगर आता है तो आप एक बार ज़रूर डिसीजन लीजिएगा कि आप पूरी की पूरी होल्डिंग्स आपको रखनी चाहिए, फिर इससे थोड़ा सा हल्का होना चाहिए, ये आपका डिसीजन होना चाहिए, ठीक है। क्योंकि आज भी जब सात सौ चौवन पे गया था तो उस समय आपको एक डिसाइड करना चाहिए था कि इसमें थोड़ा सा पोजीशन हल्का कर लें। देखिए, काफ़ी समय तक इसमें एक स्टेबिलिटी बनी रही, ये एक अच्छे क्वालिटी का पहचान है। जब निफ्टी इतना करेक्ट हो रहा उस समय अगर स्टेबिलिटी है, वो भी फर्स्ट डे आईपीओ का लिस्टिंग का, आपने बहुत सारे आईपीओ की लिस्टिंग देखी होगी और इस इस तरह की कंडीशन पे बहुत कम आईपीओ की लिस्टिंग हुई होगी जब निफ्टी 700 पॉइंट डाउन है तब 50 पॉइंट, 60 पॉइंट, 100 पॉइंट, 150 पॉइंट बहुत ज़्यादा होता है निफ्टी के अप मूवमेंट के लिए, गिरावट के लिए एक नॉर्मल डे पे। ये एक बहुत ही मतलब पूरा दौर चल रहा है निफ्टी के लिए नहीं, पूरे वर्ल्ड इकोनॉमी के लिए। वर्ल्ड पे पूरा हाहाकार है, सारे इंडाइसेस गिर रहे हैं, चाहे वो Dow Jones, Dow futures, Nasdaq, S G X और वगैरह वगैरह जितना भी है सारा इंडाइसेस, ठीक है। तो इस बीच में इसने इस, इस एक स्ट्रेंथ दिखाया, डेफिनेटली इस पे गिरावट हुई है, लॉस हो रहा, बट मुझे ऐसा लगता है कि अगर मार्केट ठीक ठाक रहता तो ये 755 के आपको 800, 900, 1000 तक दिख सकता है। लेकिन मार्केट कंडीशन अच्छा होना चाहिए, एटलीस्ट बहुत ज़्यादा ऊपर ना जाए तो गिरावट भी ना आए, तो इस पर डेफिनेटली बाइंग आएगी। तो उस समय आप डिसीजन लीजिएगा कि आपको करना क्या है। मेरे हिसाब से जो मुझे अच्छा लगता है कि 755 पे अगर ये कल अगर दिखता है तो आप थोड़ा सा हल्का हो जाएं। आपके पास अगर 19 का जो लॉट साइज था, अगर 19 है तो आप 50% हल्का होके रहिए, क्योंकि इन्वेस्टमेंट के लिए अच्छे अच्छे दिग्गज स्टॉक्स मिल रहे हैं, तो ये अभी SBI CARD पे क्यों इन्वेस्ट करेंगे। H D F C bank देख लीजिए, नौ सौ नब्बे रुपये पे चला या निन्यानवे रुपये पे। रिलायंस इंडस्ट्री देख लीजिए, एच यू एल देख लीजिए, टाइटन देख लीजिए, सभी स्टॉक्स है। बजाज फाइनेंस देख लीजिए, बजाज फिनसर्व देख लीजिए, एच डी एफ सी देख लीजिए, H D F C life देख लीजिए, H D F C A M C देख लीजिए, सभी स्टॉक्स नीचे। और वैल्यू क्वालिटी स्टॉक जिसका ट्रैक रिकॉर्ड है रिटर्न देने का, वो स्टॉक्स मिल रहे हैं एक नीचे के भाव पे, तो लोग उस पे पैसा लगाएंगे और खड़े रहेंगे क्योंकि वो दिग्गज स्टॉक्स हैं। इसीलिए आप थोड़ा सा यहाँ पे अपना पोजीशन हल्का कर सकते हैं, मेरा ऐसा मानना है। मैं आपको ये नहीं कह रहा हूँ कि आप यही कीजिए, आप एक डिसीजन लीजिएगा इस इसके अकॉर्डिंग, ठीक है। जो मैं आपको अभी यहाँ पे बता रहा हूँ, ठीक है। 700, 720, 730 पे आप थोड़ा सा हल्का हो जाइएगा। 750 पे अगर जाता है, जो कि कंडीशन बताएगा मार्केट का कल, ऐसा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, ठीक है ना। तो उस हिसाब से डिसीजन लेके बने रहें इस स्टॉक पे। अगर बहुत ज़्यादा लॉस अगर होता है कल, अगर बहुत ज़्यादा डाउनफॉल होता है तो फिर क्या कहना, अगर आप लॉस पे अपना सौदा काटना चाहते हैं तो काट सकते हैं या फिर बने रह सकते हैं। लेकिन लिस्टिंग के हिसाब से मुझे ऐसा लगता है कि इसमें बहुत ज़्यादा मोमेंटम दिखता अगर ये मार्केट अच्छा रहता तो। तो आप डिसीजन लीजिएगा कल के अकॉर्डिंगली। अगर थोड़ी सी अप मूवमेंट आती है तो थोड़ा सा पोजीशन हल्का करके रखना ही अच्छा रहेगा, ये ऐसा मेरा मानना है। मैं आपको ये नहीं कह रहा हूँ कि आप इस पर हल्का हो ही जाइएगा। चलिए इसमें इतना ही। आगे जैसे भी अपडेट होगा फिर से मैं अपने चैनल पे वीडियो के माध्यम से आप पे आपको अपडेट करूंगा। कल अगर ये 770 के नीचे जाता है तो फिर इसमें एक फर्दर करेक्शन देखने को मिलेगा, ठीक है। अगर 770, 760 को अगर ये HOLD करता है तो बने रहें, हो सकता है इस पर एक मोमेंटम देखने को मिल सकती है। आज का लो है सात सौ, सॉरी, छः सौ सात, सत्तर या छः सौ, साठ का लो है। इसी लो पे अगर ट्रेड करता है, इससे नीचे नहीं जाता तो इसमें एक थोड़ी सी अप मूवमेंट देखने को मिल सकती है या इसमें एक फर्दर गिरावट आपको दिखेगी। तो इस हिसाब से डिसीजन लीजिएगा, जैसा भी होगा फिर चैनल पे आ, मैं अपडेट करता रहूँगा आपको किसी भी स्टॉक के लिए। तो चलिए इस पे इतना ही, और क्या कहूँ। Thank you.